नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है हिंदुस्तान के संसद से, जहां कांग्रेस पार्टी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ एक प्रिविलेज नोटिस जारी किया है। बाकायदा शिकायत दर्ज कराई है कि बहुत अपमान किया है और यह विशेषाधिकार हनन का मसला बनता है प्रधानमंत्री के खिलाफ। एक तरफ rahul gandhi ने जो लंदन में जाकर हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी, सुप्रीम कोर्ट, यहां की तमाम व्यवस्था के ऊपर जो सवाल उठाया कि हिंदुस्तान में डेमोक्रेसी इज डेड, इस तरह की बातें लंदन में जाकर के की, उस पे तो एक प्रिविलेज का मसला चल ही रहा है, इनके ऊपर कार्रवाई तो होगी ही, पार्लियामेंट में उन्हें माफी मांगने का दबाव दिया जा रहा है। तो कांग्रेस पार्टी ने एक नई स्ट्रेटजी बनाई और यह तय किया कि offence is the best defence, कि चूंकि rahul gandhi चारों तरफ से फंस गए हैं और एक के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं जिसमें वो पकड़े जाते हैं, और स्थिति तो अब इतनी बदतर हो गई है कि तमाम पीआर एक्सरसाइजेस भी फेल होते चले जा रहे हैं कि कल जब पहली बार पार्लियामेंट के अंदर आए कांग्रेस पार्टी के लीडर rahul gandhi, तो Twitter पे कांग्रेस पार्टी और तमाम कांग्रेसी नेताओं ने शेर आया शेर आया शेर आया टाइप से इन्होंने सोशल मीडिया में कैंपेन किया कि जैसे लंदन से पहली बार पार्लियामेंट में कोई शेर आया है। और इनके ही पार्टी के एक बड़े मंत्री के, राजस्थान के मंत्री के बेटे अनिरुद्ध सिंह ने ट्वीट करके मजा ले लिया। वो कांग्रेस पार्टी के हैं और पायलट के बहुत बड़े समर्थक माने जाते हैं। उन्होंने कह दिया कांग्रेस पार्टी ये क्या कर रही हो, ये शेर आया शेर आया शेर शेर कह के तुम पप्पू को दिखा रहे हो। The word used was Pappu. अभी भी वो ट्वीट पड़ा हुआ है। तो चारों तरफ से ये घिरते चले जा रहे हैं। तो इन्होंने प्रधानमंत्री के ऊपर ही एक प्रिविलेज नोटिस जारी करने की कोशिश की है। अब वो लेटर KC Venugopal, जो कांग्रेस पार्टी के बड़े लीडर हैं, जिनको बनना था कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष, लेकिन sonia gandhi ने कन्नी काट लिया, उन्होंने बाकायदा राज्यसभा के चेयरमैन को पत्र लिख करके ये नोटिस दी है। क्या है देखिए सब्जेक्ट में, notice of question of privilege under rule 188 of the rules of procedure and conduct of business in council of state Rajya Sabha against the prime minister. अब ऐसी क्या बात है भाई, क्या आपको मिर्ची लग गई? तो उन्होंने बताया कि कुछ दिन पहले प्रधानमंत्री मोदी राज्यसभा में जब भाषण देने आए थे तो उन्होंने बड़ा अपमान किया गांधी परिवार का, खास करके rahul gandhi और sonia gandhi का को बहुत अपमानित किया। अब जो कंप्लेन है, कंप्लेन में उन्होंने लिखा, during his aforementioned reply on the discussion on motion of thanks the prime minister inter alia stated as under which I quote. क्या बोला प्रधानमंत्री ने? मुझे बहुत आश्चर्य होता है कि चलो भाई, नेहरू जी का नाम हमसे कभी छूट जाता होगा और यदि छूट जाता है तो हम उसे ठीक भी कर लेंगे, क्योंकि वे देश के पहले प्रधानमंत्री थे। लेकिन मुझे यह समझ नहीं आता है कि उनकी पीढ़ी का कोई भी व्यक्ति नेहरू जी का सरनेम रखने से क्यों डरता है। क्या शर्मिंदगी है? नेहरू सरनेम रखने में क्या शर्मिंदगी है? इतना बड़ा महान व्यक्ति आपको मंजूर नहीं है, परिवार को मंजूर नहीं है। अब ये प्रधानमंत्री ने ये जो भाषण दिया, ये जो बात उन्होंने कही, इससे कांग्रेस पार्टी मुद्दा बना रही है। हालांकि आहत होने वाली कोई बात नहीं है, लेकिन इस कंप्लेन में क्या लिखते हैं कांग्रेस पार्टी की तरफ से? In view of the foregoing I seek privilege proceedings against Shri Narendra Modi, Prime Minister of India, for having made derogatory, insulting, distasteful and defamatory remarks against Srimati Sonia Gandhi and Sri Rahul Gandhi, which has amounted to breach of their privilege and also contempt of the house. बड़ा दर्द है इनको। क्या मसला था पूरा? पूरा मसला यह था कि कांग्रेस पार्टी इस बात को लेकर के हल्ला मचा रही थी कि भाई आप गांधी परिवार, पुराने स्वतंत्रता सेनानियों के नाम को जो आप नहीं ले रहे, अलग-अलग चीजों को, तो उसी के ऊपर प्रधानमंत्री कह रहे थे कि उन्होंने बताया कि किस तरह से, क्योंकि ये तो ऑलरेडी बवाल ये लोग काट रहे हैं कि डेमोक्रेसी खत्म हो गई है, ये खत्म हो गया, वो खत्म हो गया। तो प्रधानमंत्री मोदी ने याद दिलाया कि इस देश में जो फेडरलिज्म है उसको खत्म करने के लिए कांग्रेस पार्टी ने जो कुकर्म किए हैं उसको वो याद दिला रहे थे। उन्होंने बताया कि किस तरीके से इस देश में आर्टिकल 356 का इस्तेमाल, मतलब चुनी हुई सरकार को खत्म करने का काम 90 बार कांग्रेस पार्टी ने किया और इंदिरा गांधी ने अकेले 50 बार किया। हमने तो अभी तक एक बार भी नहीं किया। 8 साल की सरकार हो गई। तो ये बात प्रधानमंत्री बता रहे थे। फिर उन्होंने ये बात कह दी कि भाई नेहरू गांधी के नाम से आप लोग बहुत कुछ बनवाते हो, ऐसा कोई स्कीम नहीं है। उन्होंने बताया कि किस तरीके से करीब 700 ऐसी पॉलिसीज हैं, स्कीम्स हैं जो जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी के नाम से चल रही है। तो उसी में उन्होंने कहा कि अगर कुछ छूट जाता है तो कोई बात नहीं, हम देश के पहले प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू, तो वो भूल चूक हम सुधार लेने की कोशिश करेंगे। कभी-कभी दिमाग से उतर जाता है, इतने सारे योजनाएं सब इन्हीं के नाम से है। तो उसी दौरान उन्होंने कहा कि आप मुझे तो कहते हो कि भाई नेहरू को याद करो, लेकिन ऐसी क्या बात है कि उनके परिवार के लोग ही नेहरू टाइटल नहीं रखते हैं। तो ये मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि ये derogatory कैसे है, ये defamatory कैसे है, insulting कैसे है। भाई नेहरू का नाम आप नहीं रख रहे हो, कोई बता रहा है, भाई नाम तो आप नहीं रख रहे, नाम तो गांधी जी के नाम से आप चल रहे हो, नेहरू के नाम को तो आप इस्तेमाल नहीं कर रहे। अब ये बात कोई सत्य बताए तो ये derogatory, defamatory, कंटेम्प्ट, पता नहीं क्या क्या, distasteful, ये कैसे मान लिया जाए भाई? तो इसका मतलब ये है कि आप राई का पहाड़ बनाना चाह रहे हो। मतलब ये कांग्रेस पार्टी जो इतने दिनों से अडानी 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 पे जेपीसी, अब क्या वाहियात तरह की मांग लेकर के विपक्ष बवाल कर रही है। जेपीसी आप मंगवाना चाहते हो, जेपीसी क्या है? जॉइंट पार्लियामेंट्री कमीशन, जिसके अंदर वो आप इन्वेस्टिगेट करना चाहते हो। तो देश में कोई कानून वानून है या नहीं है? ये सारे लोग कांग्रेस में और ये तमाम पत्रकारों का जो जत्था है, दलालों का, उनकी मती मारी गई है। जेपीसी की जब जांच होगी तो उसमें जिसके खिलाफ कंप्लेन होता है उसके तमाम लोगों को बुलाया जाता है। आप हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के ऊपर जेपीसी मांग रहे हो, देश के किस कानून से आप किसी विदेश में रजिस्टर्ड कंपनी जिसका हिंदुस्तान में कोई विंग भी नहीं है, दफ्तर भी नहीं है, किस अधिकार से आप उन्हें एक अमेरिकन कंपनी को तलब करोगे कि जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के सामने आप पेश हो? हिंदुस्तान में कोई ऐसा एग्जाम्पल आप पेश करके दिखाओ कि जब से हिंदुस्तान में पार्लियामेंट फंक्शन कर रहा है आपने एक विदेशी कंपनी को बुला करके जेपीसी का उसको हिस्सा बनाया है। सुप्रीम कोर्ट जांच कर रही है, सेबी जांच कर रही है, हर जगह जांच हो रही है, फैसला का इंतजार कीजिए। लेकिन आपको करनी है राजनीति। राजनीति क्यों करनी है? ये गंदी राजनीति करनी है। इन तमाम लोगों को जॉर्ज सोरोस का पैसा चाहिए।
जॉर्ज सोरोस ने 600 करोड़ रुपए मोदी को हराने के लिए जमा कर रखा है। वो ऐलान कर चुका है कि 600 करोड़ रुपए वो खर्च करेगा और इसी के लिए ये दलाली, ये चमचागिरी चल रही है। ये मत भूलिए कि जो लेटेस्ट टेप आया था जॉर्ज सोरोस का, उसने क्या कहा था? उसने ये कहा था कि हिंदुस्तान में तो डेमोक्रेसी है, लेकिन ये प्रधानमंत्री डेमोक्रेटिक नहीं है। और ये डेमोक्रेटिक इसलिए नहीं है क्योंकि इसके साथ ही इसका रिश्ता जो है वो अडानी से है, और अगर अडानी गया तो प्रधानमंत्री मोदी गए। ये रिलेशनशिप, ये आप यूट्यूब पे उसका पूरा भाषण है, उस भाषण को सुनिए। अडानी गए तो प्रधानमंत्री मोदी गए। और ये जॉर्ज सोरोस के चेले और चमचों, जो पॉलिटिकल पार्टीज और पॉलिटिकल लीडर बनकर के एंड अनफॉर्चुनेटली एमपीज बनके जॉर्ज सोरोस के एजेंडे को चला रहे हैं, उनसे ये पूछना पड़ेगा ये किस तरह की तुकबंदी है। यही आपने सोच लिया और इस 90 साल के डेंजरस बुढ़े की बात को मान लिया कि अडानी गायब तो मोदी को कोई वोट नहीं करेगा। हद है। अगर ऐसे ऐसे लोग पार्टियां चलाएंगे, विपक्ष को के में काम करेंगे और प्रधानमंत्री मोदी और बीजेपी को हराने की प्लानिंग करेंगे, तो ये समझ लीजिए ये मुखिया का चुनाव तक नहीं जीत पाएंगे। इनकी जो पूरी राजनीति का जो सेंस है वो बिल्कुल डिसओरिएंटेड हो चुका है। तो खैर, प्रधानमंत्री के ऊपर इन्होंने अटैक किया है, अब मसला और जाएगा, नुकसान देश का हो रहा है। ये इतने भी इररिस्पांसिबल लोगों को हम लोगों ने चुन के पार्लियामेंट में भेज दिया है कि जिनको ये अक्ल भी नहीं है कि ये बजट सेशन है, ये राजनीति करने का समय नहीं है। तो होगा क्या? होगा यही कि जो सब लोग चाह रहे हैं, बीजेपी भी खुश, विपक्ष भी खुश, विपक्ष हल्ला हंगामा करके rahul gandhi के की गलतियों को दबाने का काम करेगा और भारतीय जनता पार्टी का ये जो बजट का जो पूरा सेशन है जिस पे सीरियस डिस्कशन होना चाहिए था, इस दौरान ने सरकार ने जो नीतियां बनाई, जो पैसे एलोकेट कर रहे हैं, देश की जनता का पैसा कहां लग रहा है, उसकी विवेचना होनी थी। एक बहुत ही बढ़िया सेशन इस पे होना था कि ताकि देश की जनता भी एजुकेट होती, यंग जनरेशन भी एजुकेटेड होता कि भाई पार्लियामेंट फंक्शन कैसे करता है। लेकिन चोर उचक्कों को हमने भेज रखा है पार्लियामेंट, तो यही हाल होगा। होगा यही कि आनन फानन आखिरी दिन बिना किसी डिबेट, बिना किसी डिस्कशन के बजट को पारित कर दिया जाएगा, मामला खत्म हो जाएगा, ये लोग सब अपने अपने घर चले जाएंगे। फिर उसके बाद rahul gandhi थाईलैंड चले जाएंगे मेडिटेशन करने के लिए, बाकी सारे लोग गर्मी की छुट्टी के लिए लंदन और विदेश घूमने के लिए निकल जाएंगे, मामला खत्म।
तो ये हाल है हिंदुस्तान की राजनीति का। जो लोग डेमोक्रेसी की दुहाई दे रहे हैं वही डेमोक्रेसी को मार रहे हैं। आप देखते रहिए Capital TV, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।